वेलकव तो माई यूटूब चैनल इस वीडियो में हम आपको जो बताने जा रहे हैं वह इंटर लॉकिंग पेफर लॉक का क्वांटिटी कैसे निकालेंगे अगर आप किसी जिस एरिया में काम करा रहा है यहां पर आपको यह लगे का जैसी कि गावों में कहीं देखे हूंग और यह वाली जो छोटी वाली लेंथ है वह यह है एक्टी में जो बड़ी वाली है यह है 120 mm ठीक है इसी को हमने इस केज के माध्यम से ड्रा किया हुआ है स्वारी यह गलत हो गया यह 160 नहीं होगा यह 120 होगा ठीक है लेंथ हमने बताया तो सब्सक्राइब था ठीक है और इन तो इतना को समझ में आ गया अब इसके क्या करना है इसके क्वांटिटी निकाने के लिए आपको एरिया चाहिए एक जिसमें लेंथ सो फीट लंबा और तस फीट चोड़ा का एक हमारे पास एरिया है ठीक है जिसका एरिया अगर इन दुनों को मल्टिप्लाई किया लेंद इसके हो निकाला है तो से एक स्कॉडर पूरा निकाला या बशेख में दूंत कका एसको लिए उतना है यह तो घ्री स्कॉर अब इसमें टइक्सन एरिया जो है वो यह हो रहा है यह वाला 80 mm यह है और फित नीचे का यह वाला सेव जो है यह हमने 160 दिखा है लेकिन वह सिस्ट है नहीं है 120 है तो 120 इसको हमने है डिड़क्ट किया तो यह दो सेप में डिड़क्ट होगा एक इस साइट से तो यहां पर देख सकते हैं इसके लिए हमने फर्मूला जो अप्लाई किया वह एट्टी ऊपर कर ले लिए और नीचे का 120 ठीक है अब यह 20 कहां से है वह हम दिखाते हैं पहले उस सेप हमने बना ल सब्सक्राइब है तो जाए इसी बात है यह 20 होगा अब कैसे होगा वह देख लिए टोटल एक सो साटे में मैं एक सो बीस माइनस कर दीजिए इसमें से तो बचा कितना चालिसे में तो बीस उपर आएगा बीस उपर नीचे आएगा तो वहीं हमने यहां पर लिग दिया तो होगा इस टाइब का से जो है इसको डिडेक्ट करना है विसके लिए क्या फार्मूला फ्लाइब कि आप वो दिखाते हैं आपको इसके लिए जो हमने फार्मूला अप्लाइब किया वहाई यह सब्सक्राइब देख सकते हैं यह विर्थ है 0.02 अब इसको भी हमने मल्टिप्लाइब किया तो आ गया 0.02 एक्सक्राइर मीटर तो इसलिए सब्सक्राइब देख सकते हैं यह दो साइड में इसको डिड़क्ट किया तो आ गया 0.02 एक स्कूर मीटर इसको इसको सब्सक्राइब करने के लिए 0.76 के मल्टिप्लाइब किया तो 0.301 स्कूर फिट आया ठीक है अब नमबर ब्लॉक निकालने के लिए टोटल एरिया हमारा दोनों को जब आइड करेंगे तो 3488 नमबर आएगा तो इस तरह से टूटल हमने क्वांटिटी निकाला